हेलो गाइस, आज हम एक princess cut blouse की कटिंग करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो ये थर्टी टू का साइज़ है, तो ये बैक जैसा डिज़ाइन वाला देख रहे हैं, इस तरह का कटिंग करेंगे। आगे से princess Cut रहेगा नॉर्मल और पीछे से ये डिज़ाइन करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे, सीधा मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से मार्किंग कर लेना है। यहीं से हम शोल्डर नापेंगे, लेंथ नापेंगे, डाट पॉइंट नापेंगे। तो यहीं से हम शुरू करेंगे। तो देखिए हम लेंथ ले रहे हैं थर्टीन इंच। तो ये बहुत यंग लड़की का है, इसीलिए ब्लाउज़ का लेंथ शॉर्ट है, तो इस हिसाब से मेजरमेंट है। तो देखिए अगर आप लोग के पास इस तरह का ब्लाउज है तो देख लीजिए। तो नाइन इंच पे मैंने डाट पॉइंट लगा दिया और इस तरह से नाइन इंच पे हमने डाट पॉइंट लगाया, लेकिन वो गलती से मैंने कम लगा लिया, वो साढ़े नौ पे है। आप मैडम को बोल रहा हूँ, अगर आपका अगर साढ़े नौ है तो थोड़ा आधा इंच नीचे कर लेना। वो मैं अभी लगा दिया हूँ तो इसको मिटाऊंगा नहीं, आप जो है उसको एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो इस हिसाब से अभी मैं शोल्डर नापूंगा। तो शोल्डर आपने दिया है मुझे थर्टीन इंच का, तो थर्टीन का हाफ सिक्स एंड हाफ होता है, तो उतने पे निशान एक लगा लेंगे पहले। तो साढ़े छः पे मैं निशान लगा रहा हूँ इस तरह से। और अभी जो है हम क्या करेंगे, डाउन करेंगे। तो एक इंच करेंगे तो चलेगा, थोड़ा कम भी करेंगे तो चलेगा, क्योंकि ये ज़्यादा शोल्डर छोटा है तो थोड़ा कम करेंगे तो चल जाता है। तो उस हिसाब से मैं थोड़ा एक सूत कम करके मैं निशान लगा लिया और नेक का ब्रॉडिंग ढाई इंच पे लगा के मैंने इस तरह से स्लोप दे दिया, क्योंकि शोल्डर बहुत शॉर्ट है उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। और यहाँ पे आधा इंच माइनस करना है, क्वार्टर इंच भी कर सकते हो, लेकिन मैं क्वार्टर इंच लगाया, आपको बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हो। और शोल्डर की ब्रॉडिंग कम चाहिए तो यहाँ निशान लगाओ जितने पे भी लगाना है, और चौड़ा चाहिए तो थोड़ा सा और ब्रॉड कर सकते हो। तो अगर आपको ब्रॉड चाहिए, नैरो चाहिए, आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो। तो थोड़ा बढ़ा लेना है अब, क्योंकि देखो मैं आधा इंच अभी कर दिया और यहाँ ब्रॉडिंग भी मैं बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से ब्रॉडिंग बढ़ा देना है, यानी शोल्डर सीम का, नेक की ब्रॉडिंग नहीं, शोल्डर सीम का ब्रॉडिंग बढ़ा दिया मैंने। और भी बढ़ा सकते हो, जितना चाहिए उतना आप रख सकते हो, तो आपकी मर्जी है। ये ज़्यादा देखो अभी भी शोल्डर क्रॉस दिख रहा है, लेकिन मैं इसको एडजस्ट करूँगा कटिंग में थोड़ा सा कम कर लूँगा। तो इतना क्रॉस नहीं रखना है, नहीं तो अच्छी तरह नहीं बैठेगा। और यहाँ पे शेप दे देंगे साढ़े तीन, पौने चार, चार पे जितने पे भी आपको देना है दे सकते हो। और जो शोल्डर आपने रखा है उससे और आधा इंच माइनस कर लेना है। तो आधा इंच माइनस करोगे तभी अच्छी तरह बैठेगा क्रॉस फ्रंट पे। तो इस तरह से चेक करके कर लेना है। और इस तरह से अभी हम सवा तीन पे हम सेंटर निकाले हैं डाट पॉइंट का, तो इस तरह से निकालना है और यहाँ पौना इंच कम कर लेना है। तो आप जो है थर्टी फोर से लेकर ट्वेंटी एट तक जो भी साइज़ है सबका बस्ट का सेंटर सवा तीन इंच ही निकालना है, इससे कम ज़्यादा नहीं निकालना है। कोई भी साइज़ हो ट्वेंटी एट से लेके और थर्टी फोर तक आपको इतना ही निकालना है जो मैंने अभी बताया, क्योंकि ये चीज़ें बहुत लोग को पता नहीं होता है। मैं बता रहा हूँ आपको कि ये कोई भी साइज़ हो ट्वेंटी एट, थर्टी, थर्टी टू या फोर, थर्टी फोर, आपको ये यही निकालना है सवा तीन इंच का।
इतने पे ही निकालना है और उसके बाद में मैंने निकाल के जो भी बताया आपको उसको उस तरह कर लेना है। और अभी हम नेक का जो भी है लेंथ मतलब डाउन होता है वो हम निशान लगाएंगे नेक डिप का। तो नेक डिप का मैंने निशान लगा दिया सेवन इंच का। और बैग हमारा नॉर्मल है और बैग का लो भी है, जो डिज़ाइन अभी आप नहीं देख रहे हो, लेकिन बैग का कटिंग करूंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो उस हिसाब से मैं बताऊंगा कि डीप नेक भी है, लेकिन डीप नेक का मेजरमेंट मुझे नहीं मिला है, मैं अपने हिसाब से कर दूंगा। तो आप देखो जिस तरह मैंने मेजरमेंट लगाया है उस तरह करना है। तो डार्ट पॉइंट यहाँ के देखो कम हो गया, पौने नौ पे हो गया, लेकिन आपको साढ़े नौ है तो आप कम कर लेना, पहले ही बढ़ा लेना नीचे, तो सवा नौ पे आके बैठेगा, यानी क्वार्टर इंच कम हो जाएगा, तभी ये अच्छी तरह बैठेगा। आप जो मैं बता रहा हूँ उस तरह से करके ट्राई कर लेना। अभी ये पौना इंच का हम डाट देंगे ऊपर, यानी थ्री फोर इंच का आर्मोल पे, और हमको इतना ही देना है। जो मैं बता रहा हूँ सेम टू सेम करो, बराबर आएगा। तो इस तरह से कर लेना है। और यहाँ लेंथ जो भी है उस तरफ का, ये सेंटर वाले पार्ट का, वो साइड वाले यानी princess cut के पार्ट पे भी सेम लगा लेना है। तो मैंने जो निशान लगाया था वो बराबर था, इसीलिए मैं छोड़ दिया। अभी ये सेवन इंच पे मैंने निशान लगाया आर्मोल का लेंथ। अब यहाँ पे जो भी हमारा अपर चेस्ट है इसको फोर से डिवाइड करेंगे और जितना भी हमारा होता है तो थर्टी वन है, तो देखिए मैं कितने पे लगा रहा हूँ, यानी पौने आठ पे लगाना है। और उसके बाद में उसके बाद आधा इंच के करीब बढ़ा लेना है। तो आधा इंच इसलिए बढ़ता है कि आप जो है यहाँ पे डाट दोगे तो माइनस हो जाता है। आपको जो है अगर लूजिंग रखना है तो यहाँ पे और बढ़ा लेना है थोड़ा सा, तो उस हिसाब से आप लूजिंग के हिसाब से बढ़ा सकते हो। नहीं भी यहाँ पे मार्किंग करते हो तो आपके पास फैब्रिक होता है साइड में, जब हम रखते हैं छोड़ते हैं उसमें भी लूज टाइट आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इतना ज़रूरी नहीं है कि एकदम परफेक्ट ही आपको कटिंग करना है। जो मैं बता रहा हूँ इस पर भी करोगे, बाद में लूज टाइट का जो भी मसला है उसमें हल हो जाता है, कोई मुश्किल नहीं होता है। अब ये बोला जाए कि एकदम परफेक्ट फार्मूला मैं बताऊं और उसी पे जाके बैठ जाए तो कोई भी नहीं कर सकता ऐसा, क्योंकि कभी भी फार्मूले काम नहीं आते हैं, इसलिए कि बॉडी के ऊपर भी निर्भर होता है। किसी की टाइट बॉडी होती है तो उसको लूजिंग के साथ बनाया जाता है, और किसी का लूज बॉडी होता है तो वो ज़रा भी आप हल्का भी लूज़ करोगे तो ज़्यादा लूज हो जाता है। अब देखिए मैं ढाई इंच का डाट यहाँ नीचे लगा रहा हूँ, तो इसमें भी आपको वही करना है, थर्टी फोर से लेके और जो भी ये साइज आप बता रहा हूँ ट्वेंटी एट तक, अगर एक इंच का फ़र्क है, यानी बड़े भी साइज में एक इंच का फ़र्क है तो आपको ढाई इंच का ही डाट लगाना है। यानी अपर चेस्ट और चेस्ट में एक इंच का फ़र्क है जो आपने दिया है मुझे, इस तरह का किसी भी साइज़ में हो तो आपको इतना ही डाट लगाना है, तो ये आप अच्छी तरह से बिठा सकते हो। तो आप कोई भी ये सब चीज़ें मैं वो बता रहा हूँ जो आप लोग को बताया नहीं हूँ अभी तक, इसलिए मैं सब ये शेयर कर रहा हूँ कि आप लोग को परफेक्ट पता चल जाए कि एक इंच का फ़र्क हो तो आपको सिर्फ ढाई इंच का ही डाट नीचे लगाना है और पौना इंच का ऊपर लगाना है। और जो भी ये माइनस कर रहा हूँ प्लस कर रहा हूँ, आप देख लो ये डाट का मैंने यहाँ पे माइनस करके और इस तरह से लगाया तो जो भी हमारा वेस्ट है ट्वेंटी फाइव तो उसको फोर से डिवाइड करके जितना भी निकलता है उतने पे लगाना है। यानी कि साढ़े छः या सवा छः पे लगा दिया मैंने, ठीक है। तो सवा छः पे लगाया है और इस तरह लगा के साइड को हम बंद कर देंगे। और डेढ़ इंच मैंने शॉर्ट किया था लेंथ जो सेंटर से नाप के दिखाया था, तो आपने देखा होगा ध्यान से, मैंने बताया नहीं है लेकिन अभी बता रहा हूँ कि डेढ़ इंच आपको साइड माइनस कर लेना है सेंटर के लेंथ से, यानी थर्टीन है तो यहाँ पे इलेवन हाफ पे आएगा साइड का लेंथ, तब ये बराबर आएगा। और इस तरह से करके हमको शेप लगा लेना है princess Cut का। तो princess Cut का शेप लगाना एकदम परफेक्ट ज़रूरी है। जिस तरह मैंने लगाया इस तरह ट्राई करो, आप करते रहो, बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा। एक बार करोगे, दो बार करोगे, करते करते आपको आ जाएगा अगर आप बिगनर हो तो। और आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, मुझसे भी बेहतर लगाने की कोशिश करो। मैं तो यही चाहूँगा कि बेहतर से बेहतर लगाने की कोशिश किया जाता है। तो ठीक है, तो मैंने नेक को, अगर मैंने आपका नेक देखिए कितना ब्रॉड दिख रहा है, आपको थोड़ा नैरो चाहिए तो अंदर की तरफ नेक की तरफ सरका के आप शोल्डर सीम को बड़ा करके कटिंग कर सकते हो तो आपका हो जाएगा। लेकिन आपकी मर्जी है, अगर आप पतला भी रखना चाहो तो यहाँ पतला कर सकते हो, लेकिन शोल्डर की तरफ से कुछ भी नहीं करना है, आपको नेक की तरफ से ही छेड़ना है, ठीक है। तो इस तरह मैं कटिंग कर रहा हूँ, रफली कटिंग कर लेता हूँ और डाट को क्लोज करके इसका शेप निकालूंगा आर्मोल का। तो इस तरह से करके जब शेप निकालेंगे तो अच्छी तरह हो जाएगा। तो अभी हम कटिंग आर्मोल को परफेक्ट नहीं करते हैं, इसलिए नहीं कर रहे हैं कि कभी भी इस तरह से बर-, बराबर कट देंगे तो कम पड़ जाएगा वहाँ पेपर पे, तो जॉइंट लगाना पड़ेगा, इसलिए मैंने रफली कटिंग कर लिया है। अभी डाट को कटिंग करके मैं क्लोज करूँगा। नेक को भी मैंने कटिंग कर लिया। अब नीचे के डाट को देखिए इस तरह से princess Cut को कटिंग करेंगे, लेकिन पहले हम डाट का हिस्सा निकाल देंगे, उसके बाद ऊपर का भी डाट का हिस्सा हम एक तरफ से कटिंग करके क्लोज करके बराबर कर लेंगे। तो इस तरीके से आप कटिंग करके देखो, आपको परफेक्ट कटिंग होएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है, एकदम एक जैसा बराबर कटिंग हो जाएगा। यानी आर्मोल का शेप, पूरे ब्लाउज का शेप एकदम परफेक्ट कटिंग हो जाएगा। तो इस तरीके से अभी हम इसको सही कर लेंगे आर्मोल को। आपने आर्मोल का ही मेजरमेंट नहीं दिया था, तो मैंने जो 15 इंच के हिसाब से मैंने किया है कटिंग, तो आपका कम ज़्यादा होगा तो आप कर लेना। अगर 14 होगा तो आप इसको आर्मोल का जो भी हमने लेंथ निकाला था उसको थोड़ा माइनस करके सही कर लेना। तो इस तरीके से कर लेना चाहिए। जो भी आपको ऐसा लगता है कि यहाँ भी मेरे कटिंग में भी कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है तो आप लोग सुधार लिया करो, ऐसा नहीं है। अगर मैं जो बता रहा हूँ अगर इसमें कुछ भी गड़बड़ लगता है तो आप लोग सुधार सकते हो। आप लोग को ऐसा नहीं है कि जो मैं बोल रहा हूँ वही आप जो है इस, इस्तेमाल करोगे, ऐसा नहीं है। अभी देखो बैक का कटिंग करेंगे तो मैंने फोल्ड करके रख लिया है, हालांकि एक पार्ट में भी कटिंग कर सकता था मैं, लेकिन डिज़ाइन बराबर खुल के दिखता नहीं, इसलिए मैंने किया है। और बैक ओपनिंग वाला ही करेंगे तो एक ही पल्ला कट-, काटना है आपको। इस तरह मैंने फोल्ड किया, उस तरह नहीं काटना है। मैं सिर्फ दिखाने के लिए डबल फोल्ड करके कटिंग कर रहा हूँ। और यहाँ पे थोड़ा ऊपर आधा इंच के करीब मैंने बढ़ा लिया है शोल्डर।
यानी कि लेंथ का, बैक का। और इस तरह से शोल्डर जितना थर्टीन इंच है तो साढ़े छः पे यानी मैंने लगा दिया है, यानी इस तरह से जितना शोल्डर है उतने पे लगाना है। और फ्रंट का जो शोल्डर सीम है उसको हमने बराबर कर लिया है। तो देखिए ये किस तरह से शोल्डर बाहर की तरफ गया है, तो इस तरह से ही लगाना है। शोल्डर बैक में बिल्कुल कम नहीं करना है, अगर कम करोगे तो वो टाइट होगा, बैठेगा नहीं। जो भी आप देख रहे हो डिजाइनर ब्लाउज का जो भी शोल्डर देख रहे हो जहाँ पे बैठा है वहाँ बैठेगा नहीं, खींच के अंदर की तरफ जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। इसलिए जो शोल्डर है वही लेना है। और यहाँ पे मैंने एकदम बराबर रख दिया, डाट और जैसे कटिंग किया था फ्रंट को वैसे ही। और जो भी हमने अपर चेस्ट का नाप लिया था फोर से डिवाइड करके वही निशान लगाना है। हमको जो है आधा इंच बढ़ा के लिया था वहाँ पे नहीं लगाना है, ठीक है। तो इस तरह कर लेना है। अब हमको साइड के पैनल का जो साइड है उसको हम क्या करेंगे, इस तरह से बराबर करके निशान लगाएंगे लेंथ का। तो इस तरीके से बैक का लेंथ हमारा निकल जाएगा। तो इस तरीके से करेंगे तो बराबर लेंथ निकलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। अब यहाँ पे हम पहले चेक कर सकते हैं कि हमारा अपर चेस्ट और वेस्ट बराबर आया है या कम ज़्यादा करना है। तो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है एक बार कि अपर चेस्ट पहले नाप लो और जितना अपर चेस्ट है उतना ही रखना है, थोड़ा माइनस करोगे चलेगा, इसलिए कि पीछे हम डीप देने वाले हैं, यानी कि ऊपर शोल्डर पे नहीं देंगे, नीचे ज़रूर देंगे। तो देखिए बराबर ही आया है, कुछ कम ज़्यादा नहीं है, तो मैं वहीं छोड़ देता हूँ। यहाँ पे क्या करना है, ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ पे सवा छः इंच पे निशान लगा के और हमको एक इंच ही डाट देना है, ज़्यादा नहीं देना है। एक इंच से ज़्यादा डाट नहीं दिया जाता है, नहीं तो अच्छी तरह बैठता नहीं है। तो देखिए अगर ज़्यादा है तो थोड़ा सा माइनस कर लो, आप पूरा दे दोगे तो थोड़ा ज़्यादा डाट हो जाएगा, तो बबल के जैसा जहाँ डाट मारोगे वहाँ आएगा, एकदम स्मूथ नहीं आएगा। तो वो सब चीज़ का ध्यान रखते हुए एक इंच से ज़्यादा का डाट नहीं लगाना है आपको कभी भी। पौना इंच मारोगे तो भी चलेगा, अगर एक इंच मारते हो तो भी चलेगा, उससे ज़्यादा मत मारा करो, ठीक है। उससे ज़्यादा मारोगे बैक का डाट तो अच्छ-, अच्छे से नहीं फिटिंग बैठेगा, फिटिंग तो बैठ जाएगा, देखने में फिनिशिंग नहीं अच्छी आएगी। तो वो सब का भी ध्यान रखते हुए करना है। अब आर्मोल का हम शेप इस तरह से ला के दे देंगे, आप हाथ से देना चाहो तो हाथ से ही दे दो, और नहीं तो आप फ्रेंच करवा वगैरह से दे सकते हो। ज़रा भी शेप में आपको प्रॉब्लम दिखता है तो आप यहाँ सुधार सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, जैसा बेहतर लगे आपको लगता है कि ये गड़बड़ है तो उसको सुधार सकते हो। यहाँ नहीं सुधार सकते हो तो कटिंग करते वक्त सुधार सकते हो। तो आपके पास बहुत ऑप्शन होते हैं, बहुत टाइम होता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ एक बार हमने मार्किंग लगा दिया तो खेल ख़त्म है, ऐसा कुछ नहीं है। आप पूरा फर्मा कटिंग करने के बाद भी जब कपड़े पे जाओगे वहाँ भी चेंजिंग कर सकते हो। तो चेंजिंग करने का बहुत रास्ता होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस तरह मैंने सीधा मार्किंग किया इसलिए कि देखो कितना मैंने लो किया है उस हिसाब से। तो दो इंच डेढ़ इंच जो भी करना है आपको आप कर सकते हो। मॉडल ने तो बहुत नैरो पहना है, मैं बहुत ब्रॉड बना रहा हूँ। तो आपको जिस तरह करना है, मैंने पहले बताया, नैरो करना है कर सकते हो। तो आप नैरो बनाओ तो नैरो चलेगा, लेकिन आपने मुझे बोर्ड लिख के दिया था मुझे, तो इस हिसाब से बोर्ड के हिसाब से इस तरह का ब्रॉड आता है। तो मैंने बोर्ड नेक के हिसाब से किया है।
आपने अगर नैरो बोला होता, नॉर्मल नेक बोला होता तो शायद मैं नैरो बनाता। तो इस तरह से अभी शेप दे देना है आपको। यहाँ पे और चौड़ा चाहिए तो चौड़ा दे सकते हो, लेकिन मैं अपने हिसाब से किया हूँ, आप अपने हिसाब से कर लेना। तो इमेज मेरे पास नहीं है, मैं जिस मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसी मोबाइल में है, इसीलिए मैं अपने अंदाज से कर रहा हूँ। थोड़ा उन्नीस बीस होगा, आप एडजस्ट कर लेना, ऐसा कुछ नहीं है कि आप एडजस्ट कर सकते हो। ज़रा भी अगर आपको लगता है कि मेरे शेप में कुछ प्रॉब्लम है तो सुधार सकते हो। तो इस तरीके से नेक का मैं इस तरह का ड्राइंग कर दिया। तो मैं क्या है कि एक पेपर पे ड्राइंग करके मैं रख लेता हूँ और उससे जब रिकॉर्ड करता हूँ तो उसके हिसाब से कर लेता हूँ, जो भी है जब वीडियो बनाता हूँ तो। मोबाइल में रहता है इमेज, मुझे मालूम नहीं रहता है, मैंने एक बार देखा रहता है और बाकी मैं थोड़ा ड्राइंग कर लेता हूँ तो उस हिसाब से करता हूँ। तो आपको जो भी इसमें गलत लगे आप सुधार सकते हो। तो इस तरीके से करके हम बराबर मार्किंग पे ही कटिंग कर देंगे। और जब आप कपड़े पे कटिंग करना तो सब मार्जिन छोड़ते हुए जैसे छोड़ते जाना, जहाँ भी जितना पकड़ के दबाना है साइड में जानते ही हो कि एक डेढ़ इंच सवा इंच रखा जाता है, उस हिसाब से रख लेना। और इस तरह से डार्ट को क्लोज करके देख लेना है कि ज़्यादा हमारा जो नेक का शेप है उसमें टकराना नहीं चाहिए, उससे थोड़ा दूरी पे होना चाहिए, उस हिसाब से निशान लगा लेना है। और उसके बाद कट कर लेना है। कट करने के बाद में हमको क्या करना है कि यहाँ पे नीचे का भी क्लोज करके इस तरह से निशान लगा के और इसको भी जब हम कटिंग करेंगे तो बैग हमारा स्ट्रेट आएगा, बिल्कुल सीधा आएगा। तो आप और लो कर सकते हो बैग, इसमें कुछ नहीं है। तो आपको जितना चाहिए, मैंने जो अंदाज से लगाया, आपने नाप नहीं दिया था मुझे, तो मैंने ऐसे कर दिया। और बंद भी कटिंग कर रहा हूँ मैं, तो आप ओपनिंग वाला चाहिए तो ओपनिंग वाला कर सकते हो। यानी एक ही पल्ला कटिंग करना है, मैं दो कटिंग किया हूँ यानी फोल्ड करके, वो आपको नहीं करना है, एक ही करके आप जो है वो ओपनिंग बैग में दे सकते हो या फ्रंट देना है तो इस तरह से कटिंग कर सकते हो कपड़े पे। तो आपकी मर्जी है, जैसा चाहिए वैसा शेप वगैरह करके कटिंग कर लोगे तो परफेक्ट हो जाएगा। मैं तो आपको एक, एक आइडिया एक दे दिया, जिस तरह करना है आप कर सकते हो। तो मैं रख के दिखाने के लिए इस तरह का डबल फोल्ड के कर, करके किया हूँ कि आपका देखो किस तरह का दिख रहा है, आपको परफेक्ट दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। तो ऊपर वाला पार्ट गोल्ड में है और नीचे शायद रेड में है, तो इस तरह से आप कर लेना। तो इमेज में जो भी आपको दिखता है उस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से देखिए मैंने किया है, ये परफेक्ट हो। अगर बोर्ड नेक चाहिए तो ऐसा कर लेना, नैरो चाहिए तो और भी नेक नैरो करके आप कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने कटिंग कर दिया, आप देख लेना कैसे करना है। अब आपने स्लीव मुझे दिया है तो नाइन पे नाइन दिया है, यानी नाइन इंच लेंथ है और नाइन इंच का उसका बॉटम है, तो उस हिसाब से मैं नाइन इंच पे निशान लगाऊंगा। ये भी मैंने फोल्डेड पार्ट लिया है, यानी कि कपड़े को मतलब ये पेपर को मैंने ऐसा डबल फोल्ड किया है। और यहाँ साढ़े चार इंच पे निशान लगाऊंगा और लेंथ का मैंने नाइन इंच पे लगा लिया। अब हम क्या करेंगे, हमारा आर्मोल मैंने फिफ्टीन पे रखा है, तो इस तरह से टर्न करके साढ़े सात पे निशान लगाना है। तो ये मैं ज़्यादा लगा रहा हूँ, आपका बाइसेप वगैरह आर्म्स वगैरह आपने नहीं दिया है, तो जितनी यंग लड़की है अगर कम आता है तो इस तरह से नीचे करना है। अगर नहीं है समझो थोड़ा सा अगर लूज देना है आपको तो ऊपर ले सकते हो। तो मैं मार्किंग कर रहा हूँ, कटिंग करके मैं ऊपर दिखा देता हूँ ऐसा। तो थोड़ा देखो मैंने ऊपर ले लिया, तो इस हिसाब से आपको लूज़ कर देना है, यानी कि आपको लूजिंग दे के बनाना है तो इस तरह से थोड़ा सा लूज़ कर सकते हो। तो इसमें कैप हाइट भी कम हो जाएगा और आपका थोड़ा कंफर्ट हो जाएगा। और बिल्कुल फिटेड देना है जैसा मॉडल ने पहना है तो आपको उसका पहले क्या करना है, आप आर्म स्नाप लेना है और उस हिसाब से आपको आर्मोल को इस तरह डाउन करके कर लेना है। तो देखिए मैंने इस तरह कर लिया है। अब ये कटिंग हो गया हमारा। तो इस तरह से मैं चौक का मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ कि चौक का मार्किंग करने के बाद मैं कटिंग करेंगे, ताल निकालेंगे आगे का पार्ट में तो किस तरह का शेप दिखता है। तो पहले मैं निकाल लेता हूँ, फिर मैं आपको चौक का मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरह से लेना है, आधा इंच का ही कटिंग करना है, ज़्यादा नहीं करना है। अगर यंग लड़कियाँ हैं तो ज़्यादा नहीं किया जाता है, वो कम ही किया जाता है। आधा इंच बहुत होता है, उससे ज़्यादा नहीं करना है आपको। इस तरह से मार्किंग कर लेना, मार्किंग करके हम रख कर आपको दिखाएंगे। तो ये मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका, आइडिया पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो इस तरीके से देखिए मैं फोल्ड करके दिखाया कैसा दिख रहा है। तो एकदम परफेक्ट कटिंग है, इसको आजमा के देखो, कटिंग करो। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं, अल्लाह हाफिज़।